नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं Mission KBS के इस चैनल पर आज से हम पेडागोजी की जो है नई सीरिस स्टार्ट करेंगे MCQ Questions की जहाँ पर हम चुरेंदा कुछ MCQ Questions ले के आएंगे और जहाँ पर आप अपने नॉलेच को अपने जो अब तक सीखा है उसको आप अप्शन देखेंगे उसके बाद इसका हिंदी अनुआद देखेंगे फिर थोड़ा समराइज कर देगे मतलब हलका सा की question exactly पूछ के रहा है उसके बाद option देखेंगे बहुत सिंपल कुर्शन विकास की चार विशिस ट्रवस्थाओं की पहचान की गई है किसने की है चार विशिस ट्रवस्थाओं की पहचान बहुती सिंपल कुर्शन एस किंदर द्वारा बी प्याजे द्वारा सी कोलबग द्वारा option डी एरिक्सन द्वारा तो चल्दी समता यह आपका अंसर क्या है जी हाँ option B प्याजे द्वारा बहुती सही आंसर है ठीक है बहुती easy question है अगले पर चलेंगे the stage in which child begins to think logically about object and events known as ठीक है option देखेंगे pre-operational stage, option B concrete operational stage, option C sensory motor stage और option D formal operational stage इंदियम देखेंगे अनु आज कि वाँ वस्ता जब बच्चा तार्किक रूट से वस्तुमों और घठनाओं के विशय में चिंतन करना यानि चिर्दम प्रारम कर देता है ठीक है, option देखेंगे पूरो संक्रियात्म कवस्ता, option B मूर्थ संक्रियात्म कवस्ता, option C सन्मेदी प्रेरा कवस्ता, option D आप्चारिक संक्रियात्म कवस्ता जी हाँ, थोड़ा इसको बता दूँ कि यह question प्याजे के उसी theory से ही है, जहाँ पर बच्चा, बच्ची के जो four stages है, उसके उसी से related question है कि कौन सी stage में बच्चा जो है तार्किक रूप से यानि logically object और events के बारे में सोचना शुरू कर देता है, वो कौन सी stage में यह होता है बच international stage, जहाँ बच्चा जो है, logically तोचना चालू कर देता है, event और objects के बारे में, जिसका answer अब तक सही जा रहा है, बहुती बहतरी, आगे देखेंगे, third question, according to PRJ, at which of the following stages, does a child begin to think logically about abstract proportion, यहाँ पर देखिए, question जो है, फिर से प्याजे से आया है, यहाँ पर देखिया, question देखिए question का MCU का जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, यहाँ पर हम topic wise filter करके questions करेंगे, जहाँ पर एक एक जो है knowledge अपना, जो आपने एक theory पड़िया, आपने एक topic पड़ा, उन सब का आप जो है, एक अच्छे से check-up कर पाएंगे, कि आप कितना हद तक achieve कर पाएंगे, ठीक है, तो सारा हम यह topic wise करेंगे, ठीक है, ऐसे mix-up नहीं करेंगे, किसी का भी, पहला है sensory motor stage, जो कि birth से लेकर 2 years, उसके बाद pre-operational stage, जो कि 2-7 साल चलता है, और concrete operational stage, जो कि 7-11, और formal operational stage, जो कि 11 से उसके बाद आई जाता है, 11 से 15 बने पड़ा है, अब exactly मालूम नहीं, शायद 15 है, ठ कि 11 से लेकर लगबख बंद राता है, formal operational stage, ठीक है, तो हिंदी मनवाद देखेंगे, कि प्याजे के नुसार, निम लिखेत में से, कौन सी अवस्था में, बच्चा, अमूर्थ संकल पनाओं के विशे में, तार्किक चिंतन, करना प्रार्म कर देता है, ठीक है, यानि कि, option ब बोल रहा है कि वो अवस्था, वो stage, जब बच्चा, जब बच्चा होता है, वो एकदम proportions के बारे में, abstract proportions, मतलब जो हमारी, वो अमूर्थ संकल पनाओं होती है, उनके बारे में सोचला चालू गड़ देता है, अगर आप देखेंगे यहाँ पर, तो अपचारिक का दूसरा नामी अमूर्त होता है, तो बहुत इज़ी question है भी, अपचारिक संक्रियात्म कवस्था का दूसरा नामी अमूर्त संक्रियात्म कवस्था होता है, तो यहाँ पर इतना आपको तिक्कत होगी नहीं, यहाँ क्या होता है, इस वाली stage में, last stage होती है, 11 से 15 वाली, इसमें वच् the first stage of development बर्थ जो की बर्थ से लेके दो यह तक चलता है two years of age चलता है a child learns best कि कि किसके दोरा बक्चा भेतरीन सीखता है by using the senses by comprehending neutral words by thinking in abstract fashion और option D by applying newly acquired knowledge of language ठीक है हिंदी बनवात देखेंगे इसका कि प्याजे के नुशार विकास की पहली वस्ता जन्म से लगबग दो वर्ष की आयू के दोरान जब बच्चा बहतर सीखता है इंद्रियों के परियोग द्वारा निश्क्री सब्दों को समझने के द्वारा अमूर तरीके से चिंतन द्वारा भाषणा के नए अरजित ज्यान के अनुपरियोग द्वारा वहती सिंपल और ईजी कुश्चन है कि बच्चा जो है जन्म से लेके दो वर्ष की जो उसकी यह जोती है उसकी जो स्टेज आती है फर्स स्टेज इसको सेंसरी मोटर स्टेज क वाइफ वाइगोट्स की एंफरसाइज दा सिगनिफिकेंस ओफ दर रोल प्लेट बाई विच ओफ द फॉल्विक्स वेक्टर इन लर्निंग ऑफ चिल्डरन ऑप्शन देखेंगे कि बहुत ही सिंपल है बहुत ही नोन कुश्चन है यह कि हैरेटी आप भथम गबाद बहुत ही बैतरीन सीखता है और बच्ची की जो लर्निंग होती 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 अच्छे से होती है और इफेक्ट भी करता है वो फैक्टर बहुत ही नोन कुश्चन वाइगोट्स की बच्चों की सीखने में निमले की तुमसे किस कारकी महतबड भूमी का पर बल देते हैं बहुत वो बच्चा है उसका समाजिक रूप से बहुत ज़्यादध फेक्टर जो है उसके इफेक्ट करता है बहुत ज़्यादध ऑप्शन 6 देखेंगे कोशन 6 देखेंगे अकोर्डिंग टू कोलबग एटीचर एटीचर कें डेवलप मोरल वैल्यूज इन चिल्डरन बाइ ऑप्शन ए गिविंग इंपोर्टेंस टू रिलिजिस टीचिंग ऑप्शन भी लाइंग क्लियर डूल्स ऑब बिहेवियर ऑप्शन सी इन्वाल्विंग इन डिसक्शन ऑन मोरल वैल्यूस ऑप्शन डी इस्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन ऑन वाव टू भी ठीक है यहाँ पर हम देखेंगे इंदियम अनुवाद कोलबग के द्वारा कोलबग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक वोल्यों का विकास कर सकते हैं कैसे कर सकते है उसके चार उपशन दीन में से कानसा बेफ़ेगर ठीक है ढार्मिक शिक्षा को महत्यूं देकर क्या या नैतिक अपर ग्यार हो किया जाना चाहिए स्ट्राफ क्थोर औंदिर जेश सर्कास कर सकते करसकते हैं क्या कहते हो तो यहाँ पर आप बताओ option A, B, C, D, घंसा सही है, ठीक है, जी हाँ, level of questions देखेंगे, दिरे-दिरे बढ़ेगा, घटेगा, तो यहाँ पर आप ऐसे हमें समझे, बहुत easy question है, हर तरीके question है, यहाँ पर mix up होंगे, but topic wise questions होगे, तो यहाँ पर option हमारा, हमारा एक option C, नयतिक जो मुद्दे होते हैं, कि involving them in discussion, यान कि discussion जो करेंगे, बच्चे moral values के ओपर, वहाँ पर जो है, वो develop कर पाएंगे, नयतिक मूलने हो, क्योंकि आप उनको freedom मिलती है, वहाँ पर उनको सोचने का, और अपनी critical thinking को यूज़ करने का मौका मिलता है, question देखेंगे, 7, according to PRG's stage, चुकि cognitive development की 4 stages है, टीक है, the sensory motor stage is associated with, किसके द्वारा वो संबन्दित आप असोशियेट है, देखेंगे, option A, imitation, memory and mental representation, option B, ability to solve problems in logical fashion, option C, ability to interpret and analyze options, option D, concern about social issues, टीक है, हिंदि में देखेंगे कि प्याजे के संगयनात्मक विकास के चरणों के अनुसार, इंद्रिय गामा, जो की पहली अवस्था होती है, sensory motor stage, अवस्था के साथ संबन्दित, आनि कि इनमें से जो option है, उनमें से कौन सा जो है, वो sensory motor stage के साथ connected है, टीक है, option A, अनुकरण, स्मृ और मानसिक निरूपन, option B, तारकी को रूप से समस्या समधान की योगिदा, या option C, विकल्पों की व्याख्या और विस्टिलेशन करने की योगिदा, option D, समाजिक मुद्दों से सरुकार, यानि कि बच्चा जो है, sensory motor stage में, उसका संबन्द इनमें से किस से जाधा अधर होता जी हाँ, option A, अनुकरन स्मर्ति और मानसिक निरूपन, इसका सही answer है, जहाँ पर बच्चा जो है, sensory motor stage में, अधिक्तम इससे ही associate होता है, इससे ही संबन्दित होता है, आगे देखेंगे, option, हमारा हो गया है, sorry, question हमारा, 8, the stage of cognitive development according to PRG, in which a child displays object permanences, बहुत ही question, मजदारा बहुत बर आया हुआ है, के विए seated, बहुत हर जगे आता है, इकोशन, ठीक है, तो option A, sensory motor stage, option B, pre-opernational stage, option C, concrete operation stage, और option D, format operational stage, हिन्दी मनवाद देखेंगे, कि प्याजे के नुसार, संगेनात्मक विकास के किस चरण पर, बच्चा जोता है न, वस्तु स्थाइत्व को प्रदर्शि यहाँ पर वस्तु स्थाइत, या फिर object permanence का मतलब बता जता हूँ, आपको यह होता है, कि जब बच्चे के सामने कुछ चीज रखते हैं, छोटे बच्चे के सामने, तो उसके mind में वो चीज तब तक exist करती है, जब तक उसके सामने नजरों के सामने वो object होता है, तो object का पर चीज जो है, उस दुनिया से हड़ दाती है, exist करना बंद कर देती है, तो वस्तु स्थाइत तो उसी को कहते हैं, यानि कि object permanence, तो question यह है कि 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 स्टेज में, cognitive development के कि स्टेज में, जो है बच्चा object permanence का जो activity करता है, उसे react करता है, कौन से में वो प्रतरशित करता है, तो ज object permanence की, जो छोटा होता है, 0 से 2 years, 9th question देखेंगे, according to Kohlberg, thinking process involved in judgment about question of right and wrong is called, ठीक है, option A, moral realism, option B, moral dilemma, option C, morality cooperation, option D, moral reasoning, नहीं कि कि कोलबग के नुसार, सही और गलत के प्रशन के बारे में, निरने में शामिल, अब देखो, निरने में शामिल, जो चिन्तन प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, ये पूछ रहा है, ठीक है, ठीक है, अप्शन B, नेतिक दुविदा, option C, सहिःओं की नेतिक तरकणा, जो कोशन समसेना है, ये बोल रहा है, कि, कोलबग के नुसार, जब एक व्यक्ति सही और गलत का फैसला करता है निरने लेता है तो उस वक्ट जो चिंदन प्रक्रिया होती है ना जो प्रोसेस होता है थिंगिंग प्रोसेस उसको क्या कहते है यहां पर वो पूछा गिया ठीक है थिंगिंग प्रोसेस जो था उसको क्या नाम दिया है तो कोलबाग ने इसको क्या नाम कोई भी है वहाँ पर वो सही और गलत के प्रशन के बारे में जब निरने लेने में उस्तितिम होता है वो सही जो है प्रशन का सही या फिर गलत निरने लेने में तो उस समय जो प्रोसेस होता है प्रक्रिया होती है न चिंतन की वो हमारी नयतिक दुविधा या फिर मोराल डिल बहुत ही मज़दर कोश्च है और आपने थियोटी पढ़िया तो बहुत ही जिकर लोगे आप एसिमिलेशन ऑप्शन बी स्कीमा ऑप्शन सी पी प्रिसेप्शन ऑप्शन डी एकमेडेशन ठीक है संधनमक सिधानत के अनुसार वब फ्रक्रिया जिसके द्वारा संधनमक संशोधित किया जाता है कहलाती है ठीक है ऑप्शन देखेंगे समावेशन ऑप्शन बी स्कीमा ऑप्शन सी प्रतेक्शन ऑप्शन डी समायोजन अब यहाँ पर देखो बहुत इजी और मज़दार कोशन है कि जब बच्चा होता है जो उसके कोगनेटिव जो स्रक्चर होता है इसमें मौडिफिकेशन होता है न होता है राइट आंसर कि जब बच्चा होता है उसके पुराने स्कीमा में नया स्कीमा को जुड़ता है तो उसको होता है एसिमिलेशन और जब वो चेंज हो जाता है एसिमिलेशन होके तो जो वो पूरा एक आउटकम निकलता है वो बनता है एकमेडेशन ठीक है मौडिफिक जाया हमारा जो स्कीमा है उसमें जो बेसिक चेंज आया पूरा घुमा फिरा के नए और पुराने को स्कीमा को मिला के उसको modification यानि की accommodation कहते हैं इसे हिंदी में समायोजन कहते हैं तो I hope आप सब को यहाँ पर पसंदाई हो यह वीडियो और आपना स्कोर जरूर बताई है कि आपका स्कोर क्या आया है और कोई भी सुझाओ है तो वीडियो के जरूर comment box में जरूर बताए हमें तब तक के लिए मिलते हैं next वीडियो में टेक केर